अस्सलाम वालेकुम, welcome to Farheen cookings for you YouTube channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Kofte ka salan banane ki recipe, जो कि बहुत ही मज़ेदार, निहायत ही आसान, इजी तरीके से मैं आपको बनाना सिखाऊंगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे काइंडली सब्सक्राइब भी कर लें। तो फिर चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो ये मैंने कीमा ले लिया है हाफ़ के जी। आप चिकन का या मटन का कोई भी कीमा आप लेना चाहें वो ले सकते हैं आप। तो इस कीमे को हम सबसे पहले जार में डाल देंगे। Kofte के लिए जो कीमा है वो काफ़ी बारीक पिसा हुआ होना चाहिए। अगर आपके पास चॉपर मशीन है तो आप उसे चॉपर मशीन में डालकर बारीक पीस लें, अगर नहीं है तो फिर आप इसे इस तरह से ग्राइंड भी कर सकते हैं। तो ये सारा कीमा हमने मिक्सर जार में डाल दिया है। तो अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो ये मैंने ले ली है पाँच लौंग, छः से सात काली मिर्च, तीन हरी इलायची, वन टीस्पून शाहजीरा और ये है दो दालचीनी की स्टिक। तो ये सारे मसालों को पीस कर आपको इसका पाउडर बना लेना है और फिर कीमे में ऐड कर देना है। और इसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून, ये red chilli powder one and half tablespoon, नमक हाफ़ टी स्पून और ये अदरक लहसुन का पेस्ट टू टेबल स्पून। तो ये सारी चीज़ें ऐड करने के बाद हम कीमे को बारीक पीस लेंगे। तो यहाँ देखिए कीमे को हमने अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिया है, इसे हमने बारीक पीस लिया है। तो अब ये कीमा कोफ्तों के लिए रेडी है, तो इसे हम एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने ये थोड़ा सा ऑयल ले लिया है हाथों को चिकना करने के लिए। तो ऑयल लगाकर हम हाथों को थोड़ा सा चिकना कर लेंगे और फिर ये थोड़ा सा कीमा हम उठाएंगे और इसके हम Kofte बनाते जाएंगे। तो छोटे बड़े जिस साइज़ के आपको Kofte बनाना है आप उस साइज़ के बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए एक Kofta हमने बना लिया है, तो इसे हम रख देंगे एक प्लेट में और इसी तरह से हम ये कीमे के सारे Kofte बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ देखिए सारे Kofte हमने बनाकर रेडी कर लिए हैं, तो इसे अब हम रख देते हैं साइड में। और एक कढ़ाई में हम थोड़ा सा ऑयल गरम कर लेंगे। और यहाँ देखिए ये मैंने सूखा हुआ नारियल लिया है जिसको मैंने स्लाइस में कट कर लिया है। तो ये मैंने वन फोर्थ कप यानी कि वज़न में ये सौ ग्राम के आसपास होगा। तो ये सारा नारियल हम ऑयल में डालकर इसे फ्राई कर लेंगे। तो ये सूखा हुआ नारियल है इसलिए आपको इसे हाई फ्लेम पर फ्राई नहीं करना है, इसे हम लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे क्योंकि ये बहुत ही जल्दी फ्राई हो जाता है और ये जल भी जाता है। तो इसलिए हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर हल्का सा फ्राई कर लेंगे और इसे निकाल लेंगे कढ़ाई से। और फिर इसी ऑयल में हम ये प्याज भी फ्राई करेंगे। तो ये प्याज मैंने तीन मीडियम साइज़ की ली है जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है। तो इसे हम डाल देंगे ऑयल में और इसे भी हम थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। तो प्याज को हमें बस हल्का सा फ्राई करना है इसके सॉफ्ट होने तक। और जैसे ही प्याज थोड़ी सी फ्राई हो जाएगी, ये सॉफ्ट हो जाएगी, तो इसे भी हम निकाल लेंगे कढ़ाई से। तो अब हमारी जो प्याज है वो भी फ्राई हो चुकी है, तो इसे भी हम निकाल लेते हैं कढ़ाई से। और इसके बाद हम क्या करेंगे, जो नारियल हमने फ्राई किया था तो उसे हम ग्राइंडर जार में डाल देंगे और इसे बारीक पीस लेंगे।
और फिर ये नारियल को बारीक पीस लेने के बाद हम इसमें जो हमने प्याज फ्राई की थी वो भी ऐड कर देंगे। और प्याज को भी हमें अच्छे से बारीक होने तक पीस लेना है। इसमें थोड़ा सा पानी हम ऐड कर देंगे और इसे बारीक पीस लेंगे। और फिर उसके बाद हम एक कढ़ाई में ऑयल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। और जैसे ही ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो इसमें हम ये वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। अदरक लहसुन के पेस्ट को हमें अच्छी तरह से भून लेना है, इसका कच्चापन ख़त्म होने तक। तो ये अदरक लहसुन का जो पेस्ट है वो अच्छी तरह से भुन गया है। तो अब हम इसमें जो नारियल और प्याज का जो पेस्ट हमने बनाकर तैयार किया था तो वो हम इसमें ऐड करेंगे अभी। तो अब बारी है इसमें मसाले ऐड करने की। तो ये मैं इसमें ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर हाफ़ टी स्पून और लाल मिर्ची का पाउडर मैंने इसमें तकरीबन one and half table spoon add किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और फिर इसमें नमक भी हम ऐड कर देंगे हस्ब ज़रूरत। और ये लास्ट में मैंने इसमें ऐड कर दिया है गरम मसाला पाउडर हाफ़ टी स्पून। तो अब हम ये सारे पाउडर मसाले इसमें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेने के बाद इसे हमें अच्छी तरह से भून लेना है सारे मसालों को। तो धीमी आंच पर हम मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे। तो इसे हम कुछ देर के लिए कवर कर देंगे ताकि जो मसाला है वो उड़कर कढ़ाई से बाहर ना आ सके। ऑयल जो है वो अलग होकर मसाले से सरफेस पर नज़र नहीं आता, तब तक हमें इसे अच्छी तरह से भून लेना है। तो यहाँ देखिए कुछ देर मसाले को अच्छे से भूनने के बाद देखिए मसाले से जो ऑयल है वो अलग हो गया है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो मसाला है वो अच्छी तरह से भुन गया है। तो अब हम इसमें ये दही ऐड करेंगे। तो इसमें दही ऐड करने से पहले दही को हमें अच्छी तरह से थोड़ा सा फेंट लेना है और फिर इसमें ये सारा दही डाल देना है। तो दही की जो क्वांटिटी है वो मैंने हाफ़ कप ली है। तो अब हम ये दही को भी मसाले में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद दोबारा से हम इसे कवर कर देंगे दो मिनट के लिए और फिर बस दो मिनट के लिए हम इसे पकाएंगे। तो दो मिनट हो चुके हैं। दो मिनट के बाद देखिए जो दही हमने इसमें ऐड किया था वो भी अच्छी तरह से पक गया है। तो अब हम इसमें जो Kofte हमने तैयार किए थे तो वो एक एक करके सारे Kofte हम इसमें डालते जाएंगे। तो ये सारे Kofte मसाले में ऐड करने के बाद इसे हम दोबारा से कवर कर देंगे दो मिनट के लिए। और गैस की फ्लेम हमें मीडियम टू लो ही रखनी है, इसे हाई नहीं करना है। और फिर दो मिनट इसे धीमी आंच पर पकाने के बाद कोफ्तों को हमें इस तरह से हिलाना है ताकि जो मसाला है वो नीचे तले में चिपके नहीं, क्योंकि अभी जो Kofte हैं वो काफ़ी कच्चे हैं तो इसमें हमें अभी चम्मच बिल्कुल भी नहीं चलाना है। अगर आपने इसमें अभी चम्मच चला दिया तो जो आपके Kofte हैं वो टूट सकते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं कोफ्तों ने जो है वो पानी छोड़ दिया है। तो ये सारा पानी आपको ड्राई होने तक इसे पका लेना है। और जब तक ये सारा पानी सूख नहीं जाता और जो Kofte हैं वो पककर हार्ड नहीं हो जाते तब तक तो आपको इसमें बिल्कुल भी चम्मच नहीं चलाना है।
अब देखिए जो Kofte का जो पानी है वो लगभग ड्राई हो चुका है और जो Kofte हैं वो भी पककर हार्ड हो गए हैं। तो आप अभी इसमें जितना मर्ज़ी चाहें चम्मच चला सकते हैं, क्योंकि जो Kofte हैं वो पककर हार्ड हो गए हैं। तो अब ये बिल्कुल भी नहीं टूटेंगे। तो आप चाहें तो इसे इसी तरह से भी सर्व कर सकते हैं या फिर आप इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करके इसकी हल्की सी ग्रेवी बना लें आप अपने हिसाब से। तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ और इसमें पानी ऐड करने के बाद इसकी हल्की सी ग्रेवी बना लेने के बाद इसमें थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालकर हम सालन को थोड़ी देर के लिए पकाएंगे। तो बस दो से तीन मिनट में इसमें बॉयल आ जाएगा, तो उसके बाद हम इसे सर्व कर लेंगे। तो ये लीजिए मज़ेदार सा ज़बरदस्त सा हमारा Kofte का जो सालन है वो बनकर तैयार हो चुका है। तो इस रेसिपी को आप ट्राई करें और अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो इसे Like share करें अपने फैमिली मेम्बर्स और फ्रेंड्स के साथ। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।